यही बात मैं कहूँ कि कहीं 2012 वाली स्थिती तो नहीं उत्तर पर्दिस में आ जाए जहाँ पूर बहुमत की सरकार बहुजन समाएक पार्टी की रही है जो यह पूरा और का पूरा सिस्टम को जो है धर्म और आस्था से जोड़ करके कहीं भी जनता की जो मूल भूत समस्याएं है उस पर परकास नहीं डाला जाता है जब इस तरीके की विचारधारा से आप वित्तिफाक रखते हैं तो क्यू नहीं इंडिया गटबंदन में बसपा सामील हो जाती आज के चैनल के माध्यम से यह भविस्वारी करता है कि देखिएगा 2024 में यही भारती जनता पार्टी वीपच इस पर तंज करता है कि मैवती को डर है EDCBI का इसलिए वो भाजपा के खिलाफ नहीं बोल चोटी चोटी जैसे बड़ी नदियों में से चोटी चोटी साखाय निकलती है नदिया निकलती है तो ऐसे कुछ लोग निकल चुके हैं अपने अपने दल को प्रमोट कर रहे हैं अल्पसंखकों को साथ साथ दलितों के साथ साथ जादा टिकट तो उन्होंने ब्रामर समाज को भी दिया है। भारती जनता पार्टी कुछ पैसे का सरकार के पैसे को माट रही है और बोट के रूप में उसको तब्दिल कर रही है। जिसकी जब हवा चलती थी तो वहां सरकारे बनती थी। जिसका साथ किसी पार्टी के साथ आ जाये तो फिर सरकार बन जाती थी। लेकिन अब उस पार्टी का कहीं न कहीं जनाधार खत्रे में पढ़ता हुआ दिख रहा है। उस पार्टी का अस्तित्व अब खत्रे में पढ़ता दिख रहा है। उस पार्टी ने 2019 में उस पार्टी के 10 सांसद हुए लेकिन 10 सांसद अब आने वाले 2024 के लोग सभाचुनाओं में साथ छोड़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ पार्टी के खिलाफ जा रहे हैं, कुछ पार्टी छोड़ चुके हैं, कुछ किसी और पार्टी का दामन धाम चुके हैं, तो कुछ कॉंग्रेस या फिर BJP जैसी पार्टी के संपर्क में हैं। ऐसे में अभी हम गोरकपुर में मौझूद हैं और आज हमारे साथ बाचीत करने के लिए नवल किसोर नधानी जी हैं, पूर में मेर प्रत्यासी बस्पा से रह चुके हैं, इनसे थोड़ा सा ये समझने का प्रयास करते हैं, कि आखिर बस्पा के जो सांसद हैं, उनके बीच लगातार भागदौण वाली स्तिती की उत्पन हो रही है, सबसे पहले तो स्वागत है, और सवाल यहीं से सुरू करते हैं, कि आखिर एक ऐसी पार्टी जो मुक्मंत्री दे रही थी उत्तर प्रदेश को, वो अब कहीं न कहीं उसके जानाधार, उसका अस्तित अब खत्रे म हैं, तो आज उत्तर परदेश में अगर भारती जनता पार्टी ने सबसे अधिक सांसद लिए, ऐसे में सेकेंड नमबर पर 2019 में 10 सांसद हमारी बहन मायावती जी बहुजन समाज पार्टी के खाते में था, तो ऐसे में यह कह देना कि जहां सांसद 10-10 सांसद हो उत्तर पार्टी में जा रहा है सर, देखिए यह हमाएं जो बन रही है ना इस समय हमारी पार्टी को दिखाने का प्रयास किया जा रहा है कि मेरी पार्टी कमजोर हो रही है, मेरी पार्टी कहीं भी कमजोर नहीं है, आज भी देखिए विपक्ष जो भी है, आज भी हमारी पार्टी को ललाइत नजरों से क्यों देख रहा है अगर मेरी पार्टी कमजोर है तो अपना परत्यासी उतार करके पूरा घोस्डा कर दे हो रहे पूरे इंदुस्तान में 2014 वाली स्थिति कहीं फिर न 2024 में दोहराई जाए क्योंकि एक भी स्थीट 2014 में आई नहीं थी 2019 में सपा का साथ मिला 10 सीटें आपको मिली हलाकि सपा को थोड़ी कम सीटें मिली लेकिन सपा का साथ 2019 में था इसलिए जानाथार थोड़ा और मजबूत था इस बार ना सपा के साथ गटबंधन ना कॉंग्रेस के साथ गटबंधन ना इंडिया गटबंधन से जुड़ाओ तो मैं बार बार यही कहना चाहा रहा हूं कि बहुजन समाज पार्टी को लोग हलके में आक रहे हैं, यह हलकी पार्टी नहीं है, यह एक मीशल है, यह समय समय पर दलितों, अल्प संक्कों, पिछडों, सभी की आवाज को बुलंद करता है, सम्मिधान को ले करके चलता है, लेकिन बर्तमान में जो सरकारे हैं, जो यह पूरा और का पूरा सिस्टम को जो है, धर्म और आस्था से जोड़ करके, कहीं भी जनता की जो मूल भूत समस्याए हैं, उस पर परकास नहीं डाला जाता है, उस पर नहीं बताया जाता है कि युवाओं को क्या चाहिए, बैपारियों क कीचन सस्ता है कि महंगा है, किसान दिल्ली जाकर के बॉर्डर पे धरना परदर्सन कर रहे हैं, इन सब चीजों से जनता पबली का ध्यान भटका रही है, और हमारी पार्टी को जो हमारी पार्टी जमीन से ही मजबूत है, उसका बेस बोटर है, उसके बाद वो सभी बर्गो को लेके चलती है, ऐसे में हमारी पार्टी को हलका आकना, ये सोची समझी चाल है उन लोगों की, आज भी सारी पार्टियां, महुजन समाज पार्टी हमारी नेताव, वहन मायवती जी को ललाइत नजरों से देख रही है, कि वो हमारे पक्ष में आ जाए, क्यों देख रही ह आपको एक चीज करेक्टर दू, 2012 में अकलेस की सरकार थी, 2017 में पूर्ड भहुमत के साथ बस्पा आई थी, तो एक चीज ये आपको करेक्टर न चाहूँगा, दूसरी चीज आपको मैं ये बताऊँ, कि 2007 में जब बस्पा की सरकार आई थी, तो बहुजन हितायवाला नारा न बहुत नीचे गिर चुका है बस्पा का, गुड्डू जमाली जैसे नेता जो है बस्पा का साथ अभी कल परसों में छोड़ दीए, एक बड़े नेता थे, क्या लगता है कि इससे जो पार्टी कमजोर होती दिखेगी, 2024 के चुनाओं, नहीं, हमारे प्रत्यासियों से, हमार में भेजने का काम करेगी, यह भूल लाइए, कि आज आज आप खुद देखिए ना, भारती जनता पार्टी तमाम सान सदों को अपने तरफ खीच रही है, जब आप मजबूत है तो खीचने का प्रयास क्यों कर रहा है, आप चुनाओं में देख लिजिए, यह विचारधा कहीं ना कहीं, कॉंग्रेस, कॉंग्रेस ने भी इसी तरीके का ब्यान दिया, सपा ने इस तरीके का ब्यान दिया, मतलब इंडिया गट बंदन जो मिला हुआ है, वो इस तरीके का ब्यान दे रहा है, जब इस तरीके की विचारधारा से आप वितिफाक रखते हैं, तो क्यों इंडिया गटबंदन में बसपास सामील हो जाती हैं हम अपने आप में मजबूत हैं आप एक भी उधारण दीजिए कि किसी सांसत को तोड़ करके बहुजन समाज समाज पार्टी के लोग बढन करके दिमाज को हम नहीं की जा रही है उसी बात को हम बहुजन समाज पार्टी के लोग जनता तक रखेंगे और निश्रीत रूप से आप देखिए कि 2024 में एक ऐसा आकड़ा प्रस्तुत होने जा रहा है जिसमें बिना बहन जी के सरकार बनने में नहीं मिलेगी और पर्थान मंत्री जैसे आपने पीछली उत्तर परदेश के चार बार के कारकाल को आपने देखा है कि उसमें क सिति वही आने वाली है 2024 में मैं आपके इस गोरगपूर पोस्ट के आपके चैनल के माध्यम से भविस्वारी करता हूं कि देखिएगा 2024 में यही भारती जन्ता पार्टी हमारे इतने सांसत तयार हो जाएंगे कि यह समर्थन दे करके हमारी महार्य मायवती जी को परदान मंत भी लगातार जो भाजपा के विरुद्द तमाम जो पार्टियां विपक्षी पार्टियां हैं वो लगातार कटाक्ष करती हैं लेकिन मायवती और बसपा जो है इस पर एक सॉफ्ट कॉर्णर लेकर चल लई है इसका क्या एक चीजे हो सकती है पर सबसें हो सकते हैं यह तो विपक्ष इस पर तंज करता है कि मायवती को डर है EDCBI का इसलिए वो भाजपा के खिलाफ नहीं बोलती नहीं कहीं को EDCBI नहीं है बहुजन समाज पार्टी अपने आपने ताओं कि उपर EDCBI की लगातार रेड और जांच और नोटीस भेजा जारा देखिल अकलिस जादों क जो थी अब दिल्ली से जो है नोटीस आया है तो आप बताएं कि ये कहीं नहीं तो डर नहीं है मायवती के अंदर की EDCBI का नोटीस या फिर किसी तरीके की कुछ चीज़े हो जाएं जहां पीछे पर जाएं इसलिए बीजेपी के लिए एक सौफ्ट कॉर्णर रखना है और पार्टियों को घेरना है इस तरीके की चीजरें एसा कुछ भी बहन मायवती जी के पास नहीं है एक जहां EDCBI आ या फेली चीज़ें और जो बरतमान सरकारी इस चुनावी दोर में इस तरह की चीजें अगर क्रस्तुत भी कर रही है किसी का स्भेज भी रही है तो यह भी सम लो बात ा के बीच में हम लोग उसी बात को λέ़ करके दिमाइब में रखे हुए हम कोई भी जाती धर्म की बातने करते हैं हम सभी बर्गों को ले करके चलते हैं और कहें भारती जंता पार्टी जो अपनी नीतियों में CBI जो भी आप कह रहा है कि EDPD का उप्योग कर रही है तो यह उसकी सोच है उसकी मानसिक्ता है उसमें हम कोई भी आरूप प्रत्यारूप नहीं करेंगे हमیशा से बस्पा का जो जनाधार रहा है वो दरीत वोट बैंक अधिक रहा है या दरीत वोट बैंक का जो जुडाव रहा है बस्पा के साथ वो बहुत पुराना और एक गहरा रहा है ऐसे में किया आपको लगता है कि अभी मौझूदा राजनातिक परिवेसं में जब तोicki 2014 क कि कोड़ वोटर है उनके बीच में कहीं न कहीं एक स्टेथ लगाने की कोशिस है बहुजन समाज पार्टी एक यह संगम है चोटी चोटी जैसे बड़ी नदियों में से छोटी-चोटी साखाय निकलती है नदिया निकलती है वैसे कुछ लोग निकल चुके हैं अपने अपने दल को प्रमोट कर रहे हैं लेकिन कहीं भी मीशन सबका एक ही है सारे लोग आज भी बहुजन समाज पार्टी बहन मायवतिजी का संबान करते हैं और सारे लोगों का बोट हाथी चुनाओ निसान पर ही आना है कहीं अगर किसी की महत्वा काच्छा बनती भी है तो एक चुना को साथ नलितों के साथ साह ज़्यादा तिकट तो उन्होंने बरामर समाज को बीदी है धाकुर्ण समाज को भी दिया है घर समाज बी निसाद समाज को दिया है हाज आज आपके डीपीस यंग जो उत्त्तरप्रदेश में डिपीस हैं व व किस पार्टी seems आग ज़ो आपके जितने भी लोग रामुवल निसाथ जी हैं, जितने भी मंत्री पैदा लिये, आज इसी बहुजन समाज पार्टी की देन है, ठीक है, महत्वा कांचाए हैं, ये लोग वहाँ से कहीं और जा रहा है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी आज भी नेताओं की बहुत बना चुकी, बहुत नेता पैदा कर चुकी, लेकिन आज भी उसी मीशन के साथ चल लई है, यहाँ पार्टी नहीं है, ये जनता का मीशन है, जो समय समय पर जनहित के लिए जनता के लिए एक मीशन के तहट सामने आती है यही 2024 में आज हमारे जो देश की स्थिति 2014 के बाद बिगडी है लोग युवा परिशान है उसको रोजगार नहीं अभी आपके पास एक एक जाम हुआ है अभी 10 दिन पहले ही हुआ है आपके 60-60 ल युवाओं के साथ क्यों किया जा रहा है यह सिस्टम में जो चीजें गलत चल रही है इस पर ध्यान नहीं जा रहा है इस पर ध्यान जाना चाहिए बरतमान सरकार यह जितनी भी चीजें हैं यह चुणाओं मैदान में हमारी part सामने जनता के सामने रखे गीए वाँ सारे मु यह पांच किलो रासन में एक परिवार में क्या होता है आप समझ सकते हैं लेकिन कुछ ना कुछ हमारा हिंदुस्तान भारत गरीब देश है इस गरीबी का जो फाइदा लेकरके भारती जनता पार्टी कुछ पैसे का सरकार के पैसे को बाट रही है और बोट के रूप में उसक वक्षु भी जानती है कि हमारे साथ कैसे विश्वाजगात किया जा रहा है और इसका फायदा बहुजन समाज पार्टी को मिलने वाला है हमारे साथ नवल कि सोर नथानी जी थे बस्पा से और ये जानना हम जरूरी समझे कि जिस तरीके से बस्पा में एक बड़ा उलट फेर देखा जा रहा है एक भागदौर वानी इस्तिती देखी जा रही है जो दस्तांसद है वो लगातार पार्टी छोड़ने की कवायद में है संपर्क में दूसरे पार्टी हो के हैं तो ये समझना बहुत दिल्चस्प है कि आने वाले लोग सबा चुनाओ को चुनाओ से पहले आम चुनाओ से पहले क्या कुछ रूप रेका उत्तर परदेश की बंती है क्योंकि ये कहा जाता है कि उत्तर परदेश की राजनीती से ही दिल्ली और केंदर की राजनीती का रास्ता तै होता है तो जाहिर तोर पे बसपा और इंडिया गट बंधन और बीजेपी के बीच उत्तर परदेश में तिरकोडी इस्तिती बंती हुई दिख रही है लेकिन बसपा इसमें अपनी कितनी अच्छी उपस्तिती दर्ज करा पा बाकि ऐसे ही अनक खपरों के लिए बने रहे गुरफ प्रपोस्ट के साथ